जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे ये जो इंडियन पोस्ट ऑफिस यानी कि भारतीय डाक विभाग की तरफ से नई भर्ती आ रही है, इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। तो ये जो भर्ती आ रही है इसमें आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा, ना ही कोई आपका इंटरव्यू कंडक्ट करवाया जाएगा, बिना परीक्षा के आपकी भर्ती करवाई जाएगी। इसके साथ साथ इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे उसको फिल करने के लिए आपकी यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगी। एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए ये जो भर्ती आ रही है ये ऑल इंडिया के लिए सीधी भर्ती आ रही है। मेल एंड फीमेल दोनों इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, इंडिया की किसी भी स्टेट में आप रहते हैं, आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ इस भर्ती में जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे उसको फिल करने के लिए आपके पास जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो होनी चाहिए कम से कम आठवीं या फिर दसवीं पास की मार्कशीट। तो चाहे आपके पास आठवीं पास की मार्कशीट है या फिर दसवीं पास की मार्कशीट है, आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये जो इंडियन पोस्ट ऑफिस यानी कि भारतीय डाक विभाग की तरफ से नई भर्ती आ रही है, इस भर्ती की वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। तो पोस्ट नेम के बारे में अगर हम बात करें तो आपको इस भर्ती में staff car driver and skilled artisans ये दो वैकेंसी आपको इस भर्ती में देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद अगर हम बात करें मंथली सैलरी डिटेल्स के बारे में कि अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है देन आपको जो मंथली सैलरी दी जाएगी इस जॉब में वो कितनी दी जाएगी। तो मंथली सैलरी डिटेल्स के बारे में अगर हम बात करें तो आपको इस जॉब में लगभग 19,900 से लेकर 63,200 तक सैलरी दी जाएगी। काफ़ी अच्छी सैलरी आपको मिलेगी इस जॉब में अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है। तो इसके बाद अगर हम बात करें एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में कि अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं, इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं, देन आपकी मिनिमम एंड मैक्सिमम एज कितनी होनी चाहिए इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। तो मिनिमम एज के बारे में अगर हम बात करें तो वो होनी चाहिए कम से कम 18 साल और मैक्सिमम एज के बारे में अगर हम बात करें तो वो होनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा छप्पन साल। चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आपकी जो एज है वो कम से कम 18 से छप्पन साल के बीच बीच में होनी चाहिए इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें कि अगर आपने हमारा जॉब्स के रिलेटेड टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में कि अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं, इस भर्ती में आवेदन करना चाहते हैं, then आपके पास कौन-कौन से एजुकेशन सर्टिफिकेट होने चाहिए इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। तो चाहे आप स्टाफ कार ड्राइवर या फिर स्किल्ड आर्टिसंस में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास केवल आठवीं या फिर दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। तो अगर आपके पास आठवीं या फिर दसवीं पास की मार्कशीट है तो आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में कि इस भर्ती में जो सिलेक्शन किया जाएगा वो कैसे किया जाएगा एंड किस बेसिस पे किया जाएगा, तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया इसमें आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा, ना ही आपका कोई इंटरव्यू कंडक्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। इसके साथ साथ इसमें आपका कोई भी फिजिकल एंड मेडिकल टेस्ट भी नहीं होगा, सीधी आपकी सिलेक्शन की जाएगी इस जॉब में। उसके बाद आपकी एक फाइनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी और अगर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है then last में आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी आपकी ज्वाइनिंग के लिए। तो इस तरह से इस भर्ती में कुछ सिलेक्शन किया जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें इस भर्ती को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, और फ्रेंड्स अगर आपने जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का फायदा आपको ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू नोटिफिकेशन आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिल जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें ये जो इंडियन पोस्ट ऑफिस यानी कि भारतीय डाक विभाग की तरफ से नई भर्ती आ रही है, इस भर्ती को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में कि स्टार्टिंग डेट और लास्ट डेट क्या है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। तो स्टार्टिंग डेट के बारे में अगर हम बात करें तो 16 अप्रैल 2022 से इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो लगना स्टार्ट हो चुके हैं और जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो है 9 मई 2022। तो आप 9 मई 2022 से पहले पहले अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो इस भर्ती के लिए फिल कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें कि अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं इस भर्ती में, then आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होना सबसे ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो आपके पास अपना date of birth proof certificate होना चाहिए। इसके बाद एजुकेशन सर्टिफिकेट में आपके पास कम से कम आठवीं, दसवीं या फिर बारहवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस है आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। इन सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ आपके पास अपना आधार कार्ड होना चाहिए या फिर पैन कार्ड होना चाहिए एज आइडेंटिटी प्रूफ। इसी के साथ साथ अगर आप एस सी एस टी या ओ बी सी से बिलोंग करते हैं then आपके पास अपना कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए एंड साथ ही में आपके पास अपने चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी होने चाहिए लाइट कलर बैकग्राउंड में। तो अगर आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स हैं then आप इस भर्ती में अपना सक्सेसफुली एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म की फीस के बारे में कि अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं देन आपकी जो एप्लीकेशन फॉर्म की फीस लगेगी वो कितनी लगेगी। तो इस भर्ती में जो अप्लाई मोड रहेगा वो रहेगा ऑफलाइन। आपके ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे। आप लास्ट डेट से पहले पहले अपना जो ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। इसी के साथ साथ एप्लीकेशन फॉर्म की फीस के बारे में अगर हम बात करें तो चाहे आप किसी भी category general, OBC, EWS, SC, ST किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आप यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगी एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। लास्ट में दोस्तों अगर हम बात करें कि अगर आप इस भर्ती के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, जैसा कि इस भर्ती का जो ऑफिशियल notification है वो पाना चाहते हैं, इस भर्ती में अप्लाई करना चाहते हैं, अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल करना चाहते हैं इस भर्ती के लिए, या फिर हमारा जॉब्स के रिलेटेड Telegram ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, तो इन सभी के लिंक आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से के सब चेकआउट कर सकते हैं इस भर्ती के बारे में।